C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छः की संस्कृत की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Ruchira भाग एक।
षष्ठवर्गाय संस्कृतपाठ्यपुस्तकं Ruchira प्रथमो भागः। षष्ठः पाठः SamudraTatah पृष्ठ संख्या 35 से लेकर 40 तक। इसमें समुद्र वर्णन करते हुए तृतीया और चतुर्थी विभक्ति का परिचय दिया गया है। एषः SamudraTatah. अत्र जनाः पर्यटनाय आगच्छन्ति। केचन तरङ्गैः क्रीडन्ति, केचन च नौकाभिः जलविहारं कुर्वन्ति। तेषु केचन कन्दुकेन क्रीडन्ति। बालिकाः बालकाः च बालुकाभिः बालुकागृहं रचयन्ति। मध्ये मध्ये तरङ्गाः बालुकागृहं प्रवाहयन्ति। एषा क्रीडा प्रचलति एव। समुद्रतटाः न केवलं पर्यटनस्थानानि, अत्र मत्स्यजीविनः अपि स्वजीविकां चालयन्ति। अस्माकं देशे बहवः समुद्रतटाः सन्ति। एतेषु मुम्बई, गोवा, कोच्चि, कन्याकुमारी, विशाखापत्तनं, पुरीतटाः अतीव प्रसिद्धाः सन्ति। गोवातटः विदेशिपर्यटकेभ्यः समधिकं रोचते। विशाखापत्तनं तटः वैदेशिकव्यापाराय प्रसिद्धः। कोच्चितटः नारिकेलफलेभ्यः ज्ञायते। मुम्बई नगरस्य जूहू तटे सर्वे जनाः स्वैरं विहरन्ति। चेन्नई नगरस्य मेरीना तटः देशस्य सागरतटेषु दीर्घतमः। भारतस्य तिसृषु दिशासु समुद्रतटाः सन्ति। अस्माद् एव कारणात् भारतदेशः प्रायद्वीपः इति कथ्यते। पूर्वदिशायां बङ्गोपसागरः, दक्षिणदिशायां हिन्दमहासागरः, पश्चिमदिशायां च अरबसागरः अस्ति। एतेषां त्रयाणाम् अपि सागराणां सङ्गमः कन्याकुमारीतटे भवति। अत्र पूर्णिमायां चन्द्रोदयः सूर्यास्तं च युगपदेव द्रष्टुं शक्यते।
शब्दार्थाः। प्रथम स्तंभ में संस्कृत शब्द, द्वितीय स्तंभ में उन संस्कृत शब्दों का हिंदी अनुवाद और तृतीय स्तंभ में उन्हीं संस्कृत शब्दों का इंग्लिश अनुवाद दिया जा रहा है। SamudraTatah, समुद्र का किनारा, सी बीच। पर्यटनाय, घूमने के लिए, फॉर एक्सकर्शन। तरंगैः, लहरों से या लहरों के साथ, विथ वेव्स। नौकाभिः, नौकाओं के द्वारा, बाय द बोट्स। जलविहारम, जल क्रीड़ा, वाटर गेम। बालुकाभिः, बालुओं से, मेड ऑफ सैंड्स। बालुका गृहम, बालू का घर या घरौंदा, सैंड हाउसलेट। मध्ये मध्ये, बीच बीच में, एट सम इंटरवल। प्रवाहयन्ति, धो देते हैं, बहा देते हैं, वॉश आउट। प्रचलति एव, चलती ही रहती है, कीप्स गोइंग ऑन। पर्यटन स्थानानि, घूमने की जगह, टूरिस्ट स्पॉट। मत्स्यजीविनः, मछुआरे, फिशरमैन। स्वजीविकाम, अपनी जीविका को, मीन्स ऑफ वंस लाइवलीहुड। चालयन्ति, चलाते हैं, कॉजिंग टू मूव। अतीव, बहुत अधिक, एक्सेसिव। स्वैरम, बेरोक टोक या यथेच्छ, एज वन प्लीजेस। विहरन्ति, घूमते हैं या टहलते हैं, रोम।
दीर्घतमः सबसे लंबा, लॉन्गेस्ट। प्रायद्वीपः तीन तरफ़ जल से घिरा भूभाग, पेनिनसुला। संगमः मिलन, कॉन्फ्लुएंस। युगपदेव कोष्ठक में युगपत योग एव, एक ही साथ, एट द सेम टाइम. द्रष्टुम शक्यते, देखा जा सकता है, मे बी सीन। अभ्यासः। प्रथमः, उच्चारणं कुरुत। तरंगैः, मत्स्यजीविनः, विदेशी पर्यटकेभ्यः, संगमः, तिसृषु, वैदेशिकव्यापाराय, प्रायद्वीपः, बंगोपसागरः, चंद्रोदयः। द्वितीयः अभ्यासः। अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तरं लिखत। क। जनाः काभिः जलविहारं कुर्वन्ति? ख। भारतस्य दीर्घतमः SamudraTatah कः? ग। जनाः कुत्र स्वैरं विहरन्ति? घ। बालकाः बालुकाभिः किं रचयन्ति? ङ। कोच्चितटः केभ्यः ज्ञायते? तृतीयः अभ्यासः। मंजूषातः पदानि चित्वा रिक्तस्थानानि पूरयत। यहाँ कोष्ठक में पांच शब्द हैं, जिन शब्दों के प्रयोग आगे के पांच वाक्यों की प्रकृति के अनुसार करने हैं। ये शब्द हैं बंगोपसागरः, प्रायद्वीपः, पर्यटनाय, क्रीडा, संगमः। क। कन्याकुमारी तटे त्रयाणां सागराणां रिक्तस्थानं भवति। ख। भारतदेशः रिक्तस्थानम् इति कथ्यते। ग। जनाः समुद्रतटं रिक्तस्थानम् आगच्छन्ति। घ। बालेभ्यः रिक्तस्थानं रोचते। भारतस्य पूर्वदिशायां रिक्तस्थानम् अस्ति।
चतुर्थः अभ्यासः। यथायोग्यं योजयत। दो स्तंभ हैं। प्रथम स्तंभ के शब्दों को द्वितीय स्तंभ के शब्दों के साथ अनुकूलतया जोड़ना है। पहले प्रथम स्तंभ के शब्दों को पढ़ूँगा, उसके बाद द्वितीय स्तंभ के शब्दों को। प्रथम स्तंभ। SamudraTatah क्रीडनकम दुग्धम दीपकः विद्या। द्वितीय स्तंभ ज्ञानाय पोषणाय प्रकाशाय पर्यटनाय खेलनाय। पंचमः अभ्यासः। तृतीया विभक्ति प्रयोगेण रिक्तस्थानानि पूरयत। यथा व्योमः मित्रेण सह गच्छति। यहाँ कोष्ठक में मित्र शब्द है। इसी मित्र शब्द की तृतीया विभक्ति मित्रेण है, जिसे वाक्य में प्रयोग में लाया गया है। इसी प्रकार आगे के पाँच वाक्यों के रिक्त स्थान को उनके सामने दिए गए कोष्ठक के शब्दों की तृतीया विभक्ति से पूरा करना है। क, बालकाः रिक्तस्थानं सह पठन्ति। कोष्ठक में बालिका। ख, तडागः रिक्तस्थानं विभाति। कोष्ठक में कमल। ग, अहमपि रिक्तस्थानं खेलामि। कोष्ठक में कंदुक। घ, अश्वाः रिक्तस्थानं सह धावन्ति। कोष्ठक में अश्व। ङ, मृगाः रिक्तस्थानं सह चरन्ति। कोष्ठक में मृग। षष्ठः अभ्यासः। अधोलिखं वृत्तचित्रं पश्यत। उदाहरणानुसारेण कोष्ठकगतैः शब्दैः उचितवाक्यानि रचयत।
यहाँ एक वृत्त है, उन वृत्तों के अंतर्गत तीन अन्य वृत्त बने हुए हैं और उन वृत्तों का उपखंड बनाया गया है। मैं प्रत्येक वृत्त के उपखंडों को पढ़ता जाऊँगा और उसी के अनुसार आपको वाक्य निर्माण करना है। नाभिवृत्त में शब्द है रहीमह। उसके चारों ओर एक वृत्त बना हुआ है जिसमें आठ उपखंड हैं। उन आठों उपखंडों के शब्द हैं वायुयान, मित्र, तूलिका, द्विचक्रिका, चषक, कलम, नौका, हस्त। इस द्वितीय वृत्तखंड के की परिधि में एक अन्य वृत्त हैं जिनमें भी आठ उपखंड बने हुए हैं। इन उपखंडों के शब्द हैं यह, सह, चित्रम, आपणम, जलम, पत्र, जलविहार, कंदुकम। अब इन वृत्तों के बाहर एक आखिरी, जिसे हम बाह्य वृत्त कहेंगे, यह बाह्य वृत्त है जिस बाह्य वृत्त में भी आठ उपखंड हैं। इन उपखंडों के शब्द क्रियापद हैं। मैं उन क्रियापदों को क्रमशः आपके सामने पढ़ रहा हूं। प्रथम क्रीडति, द्वितीय गच्छति, तृतीय लिखति, चतुर्थ क्षिपति, पंचम करोति, षष्ठ पिबति, सप्त रचयति और अष्ट आगच्छत। अब इसी इन्हीं शब्दों के प्रयोग से हमें एक एक वाक्य का निर्माण करते हुए कुल आठ वाक्यों का निर्माण करना है। एक उदाहरण है यहाँ, जैसे नाभिवृत्त से रहीमह शब्द है, उसके बाद के वृत्त से मित्रेण शब्द लिया, फिर उसके बाद के शब्द और क्रियापद से क्रीडति वाक्य बनाया, तो वाक्य बना रहीमह मित्रेण सह क्रीडति। इसी प्रकार अन्य आठ वाक्य आपको बनाने हैं।
सप्तमः अभ्यासः। कोष्ठकात् उचित पदप्रयोगेण रिक्तस्थानानि पूरयत। क। धनिकः रिक्तस्थानं धनं ददाति। कोष्ठक में निर्धनम और निर्धनाय। ख। बालः रिक्तस्थानं विद्यालयं गच्छति। कोष्ठक में पठनाय और पठनेन। ग। सज्जनाः रिक्तस्थानं जीवन्ति। कोष्ठक में परोपकारं परोपकाराय। घ। प्रधानाचार्यः रिक्तस्थानं पारितोषिकं यच्छति। कोष्ठक में छात्राणाम और छात्रेभ्यः। ङ। रिक्तस्थानं नमः। कोष्ठक में शिक्षकाय और शिक्षकम।
Ruchira भाग एक। अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक।
प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.